Hello dears, now we will study about what is POSDCORB. इस कंसेप्ट को डेवलप किया था 1937 में लुथर गुलिक एंड लाइंडल ओरविक ने। उन्होंने ये कंसेप्ट दिया था, ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव मॉडल है और ये बेस्ड है हेनरी फेयोल के द्वारा दिए गए प्रिंसिपल्स के ऊपर। उन्होंने अपना एक नोट थ्योरी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में एक क्वेश्चन किया था, what is the work of chief executive, what does he do. तो उन्होंने अपना जो ये क्वेश्चन है इसको समराइज़ किया था अपने एक एक्रोनिम वर्ड में POSDCORB में। तो इसे और एक नाम से भी जाना जाता है, what are the seven functions of administration और seven functions of management given by Luther Gulick. इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए देखते हैं लुथर गुलिक के दिए गए administrative model POSDCORB में क्या है। तो P stands for planning, O stand for organisation, S staffing, D stand for directing, C O star stands for coordinating, R stands for reporting and B stands for budgeting. P stands for planning. Planning क्या, क्या मतलब है कि determination of future course of action. हमें पहले से डिसाइड करना क्या काम करना है, कौन करेगा, कब करेगा, कैसे कोई काम होगा। तो फ्यूचर के लिए पहले से ही डिसाइड करके रखना ताकि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो अकम्प्लिश हो सके। O stands for organising. Organising में क्या है, डिफरेंट डिफरेंट नेचर की एक्टिविटीज़ को, को ग्रुपिंग करना और पूरे काम को डिवाइड कर देना छोटे छोटे पार्ट्स में। S stands for staffing. Staffing involves selection and recruitment of correct applicant for the job. Right person should be at the right job. D stands for directing. हमने पर्सन्स को काम पर तो लगा दिया, एम्प्लॉयमेंट तो हमने प्रोवाइड करवा दिया, अब उन्हें इंस्ट्रक्शंस देना कि कैसे काम करना है ताकि हमारा ऑब्जेक्टिव पूरा हो सके। C O stands for coordination. हमने पूरे डिवीज़न को सब डिवीज़न में डिवाइड कर दिया है, छोटे छोटे कामों में बांट दिया है। अब उन कामों, उन वर्क्स को इंटीग्रेट करना, कोऑर्डिनेशन उनके बीच में करना। आर स्टैंड्स फॉर रिपोर्टिंग. हमने कितना काम किया है उसकी रिपोर्ट देना हमारे सुपीरियर्स को और वर्क रिलेटेड रिपोर्ट देना ताकि हमारे काम में इम्प्रूवमेंट किया जा सके। B stands for budgeting. Budgeting refers to system of accounting, controlling economic uh, income and expenditure. तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.